Friends welcome to my YouTube channel Sujeet Kumar stambh classes goh. आज फिर से हम एट्थ क्लास का नेक्स्ट चैप्टर लेकर के आगे हैं, जो कि यह चैप्टर है खाद्य सुरक्षा। यह टेंथ चैप्टर है, दसवां नंबर चैप्टर और आठवां क्लास का यह अंतिम चैप्टर है, दसवां चैप्टर, जिसका नाम है खाद्य सुरक्षा। और यह आठवां क्लास आज कंप्लीट हो गया। जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन रहे थे उसको हमने बनाने का प्रयास किया, ठीक है। और उसके बाद अब स्टार्ट होगी नाइन्थ क्लास का objective type question, ठीक है ना। तो एट्थ क्लास का या जो भी इसमें दे रखा था पॉलिटिकल और प्लस में इकोनॉमिक्स, उसे हमने क्वेश्चन बना दिया है। अब नाइन्थ क्लास का बनाऊंगा और जैसे ही नाइन्थ क्लास का मैं पॉलिटिकल क्वेश्चन मैं बना दूंगा पॉलिटिकल सब्जेक्ट का, और फिर उसके बाद बना दूंगा नाइन्थ क्लास का इकोनॉमिक्स का। और जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम टेंथ क्लास का बना देंगे, ठीक है ना। या फिर बीच में टेंथ क्लास का भी आ सकती है। और जैसे ही कंप्लीट होगा तो फिर आने वाला समय फिर एट्थ क्लास का हिस्ट्री और ज्योग्राफी का ही बनेगी और फिर नाइन्थ क्लास का भी बनेगा हिस्ट्री और ज्योग्राफी का। तो इस तरह से हम लेकर के चलेंगे, ठीक है। और बाकी जो मैं इंग्लिश का सीरीज चला रहा था, जैसे ही ये कंप्लीट होता है एट्थ क्लास का पॉलिटिकल वाला और नाइन्थ क्लास का, उसके बाद हम उससे भी स्टार्ट कर देंगे। और जो इलेवेंथ ट्वेल्थ का जो मैथ चल रहा था वो भी हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। अभी थोड़ा सा इसको बना रहे हैं क्योंकि ज़्यादा इसकी अत्यंत आवश्यक है, इसलिए इसको हमने बनाना पड़ रहा है, ठीक है। तो खाद्य सुरक्षा का जो चैप्टर है एट्थ क्लास का, जो कि टेंथ चैप्टर है अंतिम नंबर, उस चैप्टर में हम दो सौ पचासी क्वेश्चन तक उससे पहले कर चुके थे। अब दो सौ छियासी नंबर क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो दो सौ छियासीवां नंबर जो क्वेश्चन है, खाद्य सुरक्षा का क्या अभिप्राय है, मतलब खाद्य सुरक्षा का मतलब होता क्या है? खाद्यान्न की उपलब्धता, खाद्यान्न के मूल्य में ह्रास, खाद्यान्न की अनुपलब्धता कि खाद्यान्न के मूल्य में वृद्धि। तो खाद्यान्न की उपलब्धता होगी, क्या हो जाएगा? खाद्यान्न की उपलब्धता। तो खाद्य सुरक्षा का क्या मतलब होता है मित्र? खाद्य सुरक्षा का मतलब होता है खाद्यान्न की उपलब्धता, तो ये ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है ना। जो भी खाद्यान्न, जैसे आप लोग जानते हैं कि से एफ सी आई होता है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है ना। तो उसी के तहत हम लोगों का जो बहुत जगह जो राशन दुकान जो व्यवस्था किया गया है, ठीक है ना। तो उसमें आपको खाद्यान्न की व्यवस्था किया जाता है, तेल की व्यवस्था किया जाता है और चीनी की व्यवस्था किया जाता है, ठीक है। भले ही चीनी न दे रहा हो, लेकिन यह लागू है दो हज़ार पंद्रह ईस्वी में, तो इसको देना चाहिए था, ठीक है ना। तो बात ऐसा है कि एफ सी आई में ऐसा होता है कि जो भी जहाँ पे ज़्यादा उत्पादन होता है, तो उत्पादन होता है तो जो उसे सरकार खरीद लेती है उन किसानों से, ठीक है, और ख़रीद करके और वह चला जाता है। और जो एफ सी आई है वहाँ पे स्टॉक हो जाता है, जिसको बफर स्टॉक के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना। वहीं पे सरकार का जो भी खदान से संबंधित जो भी गेहूँ चावल है उसका भंडारण होता है और उसी के द्वारा जो राशन दुकान है उसके द्वारा वितरण करवाई जाती है, जो कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के नाम से जाना जाता है। उसमें अति निर्धन परिवार और निर्धन परिवार को दिया जाता है गेहूँ और चावल, ठीक है ना, ये सब वितरण किया जाता है, जो कि दो रुपये और तीन रुपये करके दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर क्वेश्चन है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सर्वाधिक लाभान्वित वर्ग कौन है? निर्धनता रेखा के ऊपर के व्यक्ति नहीं, निर्धनता रेखा के नीचे के व्यक्ति हो सकता है, अति निर्धन व्यक्ति और ज़्यादा हो सकता है, अनियत कामगार, ठीक है ना। तो ऑप्शन तो बी और सी वाला है ही नहीं, तो ज़्यादा अति निर्धन वाला व्यक्ति हो जाएगा, ठीक है ना। लाभान्वित वर्ग जो है ना अति निर्धन व्यक्ति होता है सार्वजनिक वितरण प्रणाली से। मध्यान्ह भोजन योजना किस कक्षा तक के बच्चों के लिए लागू है? तो मध्यान्ह भोजन योजना जिसे मिड डे मील बोला जाता है, यह लागू है यह आठवीं क्लास तक के लिए। बिहार में जो इसका शुरुआत हुआ था मित्र, बिहार में इसका शुरुआत लगभग 2003 से 4 ईस्वी में प्राथमिक क्लास के लगभग 10 जिला के 30 प्रखंड में, 10 जिला के 30 प्रखंड में 2531 जो प्राथमिक विद्यालय था उसमें सबसे पहले 2003 से 4 ईस्वी में लागू किया गया था कि सभी बच्चों को भोजन दिया जाए। और 2007 से 8 ईस्वी तक आते आते तो सभी प्राथमिक विद्यालय में, बिहार के सभी प्राथमिक विद्यालय में यह योजना लागू हो गई और सभी विद्यालय में यह भोजन मिलने लगा, जिससे काफ़ी बच्चे आने लगे पढ़ने के लिखने के लिए, ज़्यादा एडमिशन होना स्टार्ट हो गया था, ठीक है ना। इसका सकारात्मक प्रभाव रहा। और 2001 अप्रैल 2008 ईस्वी की अगर मैं बात करूँ तो वह एक ऐसा वर्ष था, एक ऐसा समय था जब प्राथमिक विद्यालय तक ही नहीं बल्कि मध्य विद्यालय तक यह चला गया। आठवां क्लास तक के सभी बच्चों को मध्याह्न भोजन देने लगा, भोजन दिया जाने लगा, ठीक है ना। तो इस तरह की व्यवस्थाएँ चली। अगला क्वेश्चन देखिए, बफर स्टॉक का क्या अभिप्राय होता है, क्या मतलब होता है? खदान की मुफ्त वितरण, खदान का सरकारी भंडारण, खदान से लाभ अर्जन, इनमें से कोई नहीं। तो मैंने बतलाया था कि जो भी किसान से लेता है उसको सरकार भंडारण करती है, स्टॉक करती है, उस चीज़ को बोला जाता है बफर स्टॉक। तो इसका दो सौ नवासी का जो उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अब चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। किस दशक के प्रारंभ में भारत में हरित क्रांति का शुरुआत हुई थी? तो हरित क्रांति का जो शुरुआत हुआ था मित्र, वह हुआ था 1970 ईस्वी के दशक में हुआ था। चूँकि बात ऐसा हुआ था मित्र कि हरित क्रांति की शुरुआत उन परिस्थितियों में हुआ था, या सबसे पहले तो जो हरित क्रांति का जो लाने वाला व्यक्ति विश्व में था वो डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग थे, ठीक है ना। तो बात ऐसा था कि जो अमेरिका वाले जो व्यक्ति थे उन्होंने, आप जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध में 6 अगस्त 1945 और 9 अगस्त 1945 इसमें दो गो बम, एटम बम गिराने से, परमाणु बम गिराने से वहाँ का हिरोशिमा और नागासाकी पूरी तरह बर्बाद हो गई थी। तो अमेरिका ने सोचा कि इसे आखिर यह जापान को विकास करने के लिए क्या तरीकाएँ हो सकती है। तो अमेरिका के जो वैज्ञानिक थे, ठीक है ना, उनका नाम हमें ध्यान नहीं अच्छी तरह से, उन्होंने कहा कि वहाँ के अगर कृषि में विकास किया जाए तो यह संभावना है कि वहाँ विकास कर पाएगा जल्दी से। तो इसीलिए वहाँ कृषि विकास करने के लिए डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग जो थे, उन्होंने एक इस तरह से बीज तैयार किया, जो कि लगभग उस बीज का नाम शायद ट्वेंटी ट्वेंटी था। और वह जो बीज है, यह एक ऐसा संकरण बीज तैयार किया गया जिससे लगभग एक टन के मतलब छः गुना छः गुना कह सकते हैं कि वहाँ जो एक किलो होता था वो छः किलो होगा, ठीक है ना? क्योंकि गेहूँ का यह बीज तैयार किया गया था, एक किलो के बदले छः किलो यह उत्पादन करेगी। फिर उसके बाद हमारे देश में उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग यहाँ आए और डॉक्टर स्वामीनाथन जो थे, ऐसे स्वामीनाथन जो थे, यहाँ उनसे भेंट हुआ डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग को। तो उनसे भेंट करके और वहाँ से अपने अमेरिका से मंगाया गया उस तरह के बीज और यहाँ डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग जो थे मंगवाए, ठीक है ना, डॉक्टर स्वामीनाथन के साथ, और दोनों का बीज मिला करके यहाँ का वहाँ का दोनों के मिलाया गया, तो संकरण किया गया, तो और ज़्यादा उत्पादन होने लगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हरित क्रांति का प्रादुर्भाव हुआ, मतलब उत्पन्न हुआ, हरित क्रांति आया, ठीक है ना, गेहूँ में, जो कि पंजाब में सबसे पहले यह आया था, ठीक है ना, हरित क्रांति जिसका बहुत अच्छा प्रभाव रहा। हरित क्रांति लाने का सबसे ज़्यादा श्रेय जो जाता है वो जो लाल बहादुर शास्त्री थे, ठीक है ना, जो कि जैसे ही पंडित जवाहरलाल नेहरू मर गए थे, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, उनके बाद इनको लाल बहादुर शास्त्री को प्रधानमंत्री के रूप में बनाया गया था, जो कि उस वक्त भारत पाकिस्तान के साथ युद्ध हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है ना। और उस युद्ध के दरमियान इन्होंने बहुत दिक्कत हुई थी। युद्ध जब हुआ था तो उस वक्त हमारे यहाँ खदान की समस्या की बहुत दिक्कत थी, खदान की बहुत सारी समस्याएँ थी। तो हमारे आर्मी जो युद्ध कर रहे थे वो एक शाम भोजन करके युद्ध कर रहे थे, ठीक है ना, फिर भी हमारी जीत हुई थी, भारत का जीत हुआ। और लाल बहादुर शास्त्री ने आमंत्रित किया कि यहाँ भी उस तरह के बीज का इस्तेमाल किया जाए, ठीक है ना। हमारे जो कृषि मंत्री थे उनका सबसे बड़ा श्रेय रहा, क्योंकि उन्होंने किसान को कहा कि आप इस बीज को उत्पादन कीजिए, इसके लिए उचित मूल्य भी दी जाएगी और उचित आपको सारा चीज़ जो किसान के चाहिए वो चीज़ आपको दिया जाएगा, आप उत्पादन कीजिए। और उत्पादन हुआ और इस तरह से विकास हुआ, ठीक है ना। हरित क्रांति बेचारे जो लाल बहादुर शास्त्री थे उनकी ताशकंद समझौता जब हुआ भारत पाकिस्तान के बीच, उसके बाद फिर इनकी मृत्यु हो गई थी लाल बहादुर शास्त्री की, ठीक है ना। इस तरह की घटनाएँ रही। तो आप समझ रहे हैं कि लगभग उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर ईस्वी की अगर मैं बात करूँ तो।
यह हरित क्रांति हमारे देश में आया था, ठीक है ना। तो यह 1970 के दशक हम मान सकते हैं, ऑप्शन के अनुसार मानना ही पड़ेगा। सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या उद्देश्य है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली का क्या उद्देश्य है? खाद्यान्न के मूल्यों का नियंत्रण करना, उचित मूल्य पर खाद्यान्न का वितरण करना, या फिर अति निर्धन वर्ग के खाद्यान्न की आपूर्ति, या इनमें से सभी। तो अति निर्धन वर्ग को खाद्यान्न की आपूर्ति भी होना चाहिए, उचित मूल्य पर खाद्यान्न की वितरण भी होना चाहिए और खाद्यान्न के मूल्यों का नियंत्रण भी होना चाहिए। इसलिए इसका ऑप्शन अगर डी राइट होगा तो सबसे उचित रहेगी। खाद्यान्न की कीमतें बढ़ने का क्या कारण है? तो खाद्यान्न की कीमतें बढ़ने का उत्पादन कम होना, उत्पादन अधिक होना, अकाल की स्थिति, या ए एम सी। ए में क्या कहा जा रहा है? खाद्यान्न की कीमतें बढ़ने का क्या कारण है? खाद्यान्न उत्पादन की कम हो जाना, उत्पादन अधिक हो जाना, नहीं अकाल की स्थिति। तो ए एवं सी संभावनाएं बन सकती है कि ए और सी इसका सही हो जाएगा, क्योंकि उत्पादन अगर कम होगी तो कीमतें बढ़ेगी और अकाल की स्थिति आएगा तो उत्पादन तो कम होगा ही, तो इससे कीमत बढ़ जाएगी, ठीक है ना। आगे देखिए, कुपोषण के प्रधान लक्षण क्या है? तो कुपोषण का मतलब कु मतलब खराब, पोषण मतलब होता है जो सारे चीज़ खाने पीने के लिए जो हिस्ट दिया जाता है, तो खराब अगर दिया जाता है तो उसका लक्षण हो जाएगा कि शरीर में खून की कमी, हाथ पैर पतला और पेट बड़ा हो जाता है और कमज़ोर महसूस होने लगता है, तो डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। लंबी अवधि की आपदा से, जो लंबी अवधि जब आपदा रहेगी तो क्या भुखमरी की स्थिति बन सकती है या जीवन यापन की या खेलने की? तो यहाँ पे भुखमरी सही ऑप्शन होगा, भुखमरी की स्थिति बन सकती है अगर लंबे समय तक अगर आपदा रहा तो, ठीक है ना। आपदा क्या होता है मित्र? आपदा वह चीज़ होता है, वह एक ऐसी घटना होती है जो कि कम समय में ज़्यादा क्षति पहुंचाता है, वही आपदा होता है। हम आपदा तभी कहेंगे जब कम समय में ज़्यादा क्षति पहुंचाए। अगला क्वेश्चन है दो सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो है बिहार सरकार के द्वारा कुपोषण दूर करने के लिए कौन सा कार्यक्रम चलाया गया है? तो बिहार सरकार के द्वारा कुपोषण को दूर करने के लिए कौन सा कार्यक्रम चलाया गया? सूक्ष्म वित्त योजना गलत, मध्याह्न भोजन योजना ये राइट हो सकता है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। कुपोषण दूर करने के लिए आमतौर पर मध्याह्न भोजन योजना को स्टार्ट किया गया था सरकारी विद्यालय में, जो कि हमने बतलाया कि दो हज़ार दो हज़ार तीन से चार ईस्वी में लगभग दस जिला के तीस प्रखंड के दो हज़ार पाँच सौ इकतीस से प्राथमिक विद्यालय में स्टार्ट किया गया मध्याह्न भोजन, और लगभग बिहार के सभी जिला में दो हज़ार सभी प्राथमिक विद्यालय में 2007 से आठ ईस्वी तक यह स्टार्ट हो गई, और मध्य विद्यालय में भी दो एक अप्रैल दो हज़ार आठ ईस्वी से लागू हो गया और मध्याह्न भोजन सबको मिलने लग गया। तो इस तरह से दो सौ पंचानवे तक क्वेश्चन आपका बन गया है। th class का जो पॉलिटिकल साइंस है, जो कि पॉलिटिकल साइंस में ही इकोनॉमिक्स का भी इंक्लूड कर रखा है, तो इससे मिलता जुलता जो क्वेश्चन है दो सौ पंचानवे क्वेश्चन तक यह राइट बन चुका है, ठीक है ना। तो इसका अब हम टाइपिंग करवा देंगे, जैसे ही टाइपिंग कंप्लीट होगा इसका हम पीडीएफ टेलीग्राम चैनल में डाल देंगे। तो टेलीग्राम चैनल का नाम है Sujeet Kumar Stambh classes go, Sujeet Kumar Stambh classes go Telegram channel का नाम है। अगर आप टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं। आप टेलीग्राम चैनल पर सर्च कीजिएगा Sujeet Kumar stambh classes go, नीचे ज्वाइन का ऑप्शन होगा, आप ज्वाइन पर टिक कर लीजिएगा, आप ज्वाइन हो जाइएगा हमेशा के लिए, ठीक है। Thank you for watching video. अगर अच्छा लगता है तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें कि कैसा वीडियो लगा और किस तरह की और वीडियो चाहिए। शेयर अपने दोस्तों के पास ज़रूर कीजिएगा। आपको प्रत्येक के मोबाइल में व्हाट्सएप रहता है और व्हाट्सएप में आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है ना, और बढ़ा सकते हैं इस चैनल का।